Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग इन सेशंस के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। और अगर मैं बात करूं Current affairs की, तो हमारा March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs को कवर अप कर रहे हैं, यानी कि more than more than one year के Current affairs को हम लोग इन सेशंस के अंदर कवर अप करेंगे इन 70 Days, 70 Days के अंदर अंदर। क्लियर है? और आप सभी से मैं कुछ अब इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स करना चाहूंगा। सबसे पहली बात, रिगार्डिंग द सेशन को लेकर हर एक PDF आपके डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप लोग अपनी PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स? और अगर मैं बात करूं Current affairs की, तो याद रखें Current affairs UPSC के लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले किया जा रहा है। और एक चीज और, हर एक न्यूज को हम लोग यहाँ पे डिटेल्ड और एक्सप्लेन मैनर से कवर अप कर रहे हैं। और याद रखें, आप लोग इसके नोट्स बनाकर रखें या फिर PDF बनाकर प्रिंट आउट ले लीजिएगा, क्योंकि एक न्यूज दूसरी न्यूज से कोरिलेट किसी ना किसी तरीके से रह रही है और हमने ये चीज को प्रूव भी किया है इन्हीं सेशंस के अंदर। तो आप लोग हर एक न्यूज को रिवाइज भी करते जाइए, क्योंकि अभी तक का हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर को कवर अप कर लिया है। और अगर मैं बात करूं अक्टूबर की, तो आज हमारा थर्टी नाइन्थ लेक्चर भी अक्टूबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। अक्टूबर के ऊपर हालांकि एक या दो लेक्चर्स अभी और आएंगे, क्योंकि अक्टूबर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट Current affairs ज्यादा रह रहे हैं। और बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, क्योंकि Current affairs में अगर आप लोग कॉन्टिन्यूटी दिखाते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी रिगार्डिंग योर एग्जामिनेशंस। क्लियर है? तो अगर मैं अपना इंट्रोडक्शन दूं तो students, myself Karam Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए शुरू करते हैं। आज की हमारी सबसे पहली न्यूज रहेगी GST compensation, centre to borrow on the behalf of the states. और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 के लिए। क्लियर है स्टूडेंट्स? शुरू करूं? ओके, तो देखिए क्या चीज रहती है। यहां पे लिखा सबसे पहले जो सेंटर है, सेंटर ने डिसाइड किया, centre has decided to borrow an estimate revenue shortfall of rupees 1.1 lakh crore. Concept देखिए, सेंटर ने डिसाइड किया कि बोरो करना है कितना रेवेन्यू जो कम पड़ गया, उतना रेवेन्यू जो कम पड़ गया वो कितना कम पड़ा, यानी कि 1.1 lakh crore as a loan to the states to meet the goods and the service tax shortfall. Clear?
ये चीज इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, सबसे पहला ही पॉइंट इंपॉर्टेंट रह रहा है। क्यों? क्योंकि इस यही तो एक बैकग्राउंड है ये न्यूज का आगे आना। क्लियर है? आगे देखिए यहां पे लिखा गया कि अब जो बोरोइंग होगी, the borrowing will not have any impact on the fiscal deficit. अरे कंसेप्ट है, जो अब बोरो किया जाएगा उसका फिक्स फिस्कल डेफिसिट के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं होगा भारत सरकार के ऊपर। याद रखें ये चीज, एक मिनट, ये चीज थोड़ी सी इंपॉर्टेंट रहेगी स्टूडेंट्स आपके लिए कि जो बोरो किया जा रहा है उसका भारत सरकार के फिस्कल डेफिसिट के ऊपर कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। Not have any impact on the fiscal deficit of the government of India. Clear है? आगे देखिए यहां पे लिखा गया कि as the centre is acting as mediator, क्योंकि भारत सरकार सिर्फ एक मीडिएटर का रोल प्ले करती है। The centre is borrowing the loan and passing that on to the states. Bharat सरकार सिर्फ एक मीडिएटर का काम करेगी, यहां से लोन लिया वहां पे भारत के राज्यों को दे दिया जाएगा। क्लियर है? आगे देखिए यहां पे लिखा कि the amount will be reflected as the capital receipt of the state governments and as part of the financing of its respective fiscal deficits. Clear है? Even the economic slowdown, अभी जो इकोनॉमिक स्लोडाउन हमने ट्रेंड देख लिया ड्यू टू द पैंडेमिक, आप सभी को पता है कि जो इकोनॉमिक स्लोडाउन है had reduced both GSTs and the cess collection. यानी कि जीएसटी क्या चीज रह रही है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। अब students what do you mean by cess, हम लोग आज इसके ऊपर थोड़ा सा डाटा एड ऑन करेंगे in the financial year of the 2019 से 20। क्लियर है? रिजल्टिंग इन द 40% गैप, यानी कि 40% का गैप मिल गया, 40% का 40% का शॉर्टफॉल हो गया किसके बीच में, between the compensation paid and the cess collected के बीच में। क्लियर है? अब यहां पे आप लोग मेरे साथ बने और लिखें कि what do you mean by student cess. देखिए कि सेस क्या चीज रहती है। यहां पे नंबर वन मैं शुरू करता हूं, लिखा गया कि it is resorted to only when there is a need to meet the particular expenditure for the public welfare. मैंने स्टूडेंट्स यहां पे एक बेसिक सा डेफिनेशन लिखा है कि सेस क्या चीज है। एक रिजॉर्ट कब किया गया कि जब इसकी जरूरत होगी। क्यों जरूरत होगी? जब हमें पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर चाहिए लोगों की भलाई के लिए, ठीक है। और अगर मैं आगे बात करूं, ओके, यहां तक पहले डेफिनेशन क्लियर है, ठीक है, आगे फर्दर बढ़ेंगे।
सेकंड पॉइंट भी देख लीजिए, लिखा गया कि cess is a form of tax. जो सेक्स, जो सेस है ना, ये एक ऐसा टैक्स है, एक फॉर्म ऑफ टैक्स है जो लिवाइव किया जाता है over and above the base tax liability of a taxpayer. Clear है स्टूडेंट्स? तो आप लोग यहां पे एक चीज को फोकस करें कि जो सेस है वो टैक्स के रूप में ही है, लायबिलिटी यानी कि एक फॉर्म ऑफ टैक्स है जो किसके ऊपर लगाया गया, over and above the tax liability of a tax payers. Clear? आगे बढ़ते हैं। तो बेसिक डेफिनेशन देखा आपने, यहां पे आगे देखिए जो स्टेट जीएसटी है यानी कि जो स्टेट का, राज्यों का गुड्स एंड सर्विस टैक्स है, उनका रेवेन्यू गैप 2020 से 2021 का कितना आ रहा है due to the again pandemic, वो एक्सपेक्ट किया गया था 3 लाख करोड़ का। Clear? While cess collections are only projected to reach 65,000 crores, leaving a shortfall of rupees two point five, sorry, 2.35 lakh crores का। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ता हूं। अब देखिए यहां पे लिखा गया कि the financial minister, sorry the finance minister कौन है जी, निर्मला सीतारमन जी की बात की गई है। टर्म्ड द, उन्होंने क्या बोल दिया गया, टर्म किसको किया, जो जीएसटी कम हुआ, जो फॉल ऑफ जीएसटी रेवेन्यू हुआ due to COVID nineteen as a act of God. याद रखें ये निर्मला सीतारमन जी की तरफ से बोला गया कि जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स में शॉर्टफॉल आया, जो कमी देखने को मिल गई ड्यू टू द कोविड नाइनटीन, उन्होंने उसको क्या बोला गया, it is an act of God. However जो जीएसटी कंपेंसेशन एक्ट है 2017 का did not force an act of God. Clear? आगे लिखा गया कि द जीएसटी कंपेंसेशन एक्ट, देखें यहां पे कि जो जीएसटी कंपेंसेशन एक्ट है 2017 का, वो का क्या लिखा गया कि वो guaranteed states that they would be compensated for any loss of revenue in the first 5 years of the GST. यहां पे लिखा गया था कि पहले 5 साल में जीएसटी लागू करने से पहले पहले 5 साल में अगर कोई भी, अगर कोई भी लॉस रहता है, कंपेंसेशन होगा तो वो भारत सरकार की तरफ से होगा in the first 5 year of the GST implementation. Clear है? क्लियर है?
और until 2022 using a cess levied on the sin and the luxury goods. Students एक सेकंड, एक सेकंड, मैं यहां पे थोड़ा सा गलत बोल गया, I am sorry. तो यहां पे लिखा गया कि द जीएसटी कंपेंसेशन एक्ट 2017 के अंतर्गत क्या था कि गारंटेड था स्टेट्स को that they would be compensated for any loss of revenue in the first 5 year of GST implementations until 2022. Clear? तो यहां पे मैंने एक न्यूज़पेपर की कटिंग को भी यूज किया है। तो देखिए क्या लिखा गया कि जो भारत के 21 राज्य हैं, 21 states had agreed to borrow from the market to meet the GST shortfall. अब भारत के राज्यों ने क्या क्या बोल दिया कि जो उनके गुड्स एंड सर्विस टैक्स में कमी देखने को मिल गई, वो कमी को पूरा करने के लिए, वो गैप को भरने के लिए भारत के राज्य मार्केट से पैसा उठाएंगे, बोरो करेंगे। Now centre will borrow and lend to the states. अब क्या बोल दिया कि भारत सरकार उठा रही है मार्केट से पैसा और वो आगे भारत के राज्यों को देगी, और this may help lowering the boring, sorry, borrowing cost for the states with the high deficit. अब इससे ये कदम भारत सरकार जो उठा रही है, ये कदम भारत के राज्यों को बेनिफिट देगा, इंडिया के स्टेट्स को बेनिफिट दे रहा है कि उनका जो lowering the borrowing cost for the states with the high deficit. Clear है? और इवन लिख दिया गया won't raise the fiscal deficit और the general government debt says the finance minister. Clear? तो आप लोग ना ये चीज को एडवांटेज में ले सकते हो। एडवांटेज में कैसे, Mains पर्सपेक्टिव से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो यहां पे आप लोग लिख सकते हो कि भारत सरकार ने आगे आकर किस तरीके से गवर्नमेंट की, सॉरी स्टेट गवर्नमेंट की हेल्प की। तो जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं ना inter relationship between the centre and the state, तो यहां पे ये चीज आप लोग बहुत ही क्रूशियल वर्ड आप लोग ये पॉइंट लिख सकते हो। क्लियर है स्टूडेंट्स? यहां पे क्लियर है ना? आगे लिख चलते हैं। तो लिखा क्या गया, देखिए क्या लिखा कि centre has been at loggerheads with many states over the compensation issue due to the GST shortfall. बिल्कुल ठीक है। अब इन अगस्त 2020 एट जीएसटी काउंसिल, अब देखिए यहां पे अगस्त 2020 में जीएसटी काउंसिल जब बैठी थी, जब मिले थे ये सभी लोग, the centre had proposed two options to the states to meet the shortfall. अब कंसेप्ट है, भारत सरकार ने जो गठित की थी जीएसटी काउंसिल, तो उन्होंने भारत के राज्यों को दो ऑप्शंस दिए थे कि आप लोग इन्हीं दो ऑप्शंस में से जो जीएसटी के अंदर गैप देखने को मिला, शॉर्टफॉल देखने को मिला, आप वैसे भर सकते हैं। क्लियर है? अब students what do you mean by GST council? तो देखिए GST council. तो शुरू कर रहा हूं मैं। नंबर वन, आप जीएसटी काउंसिल के लिए क्या बोल सकते हैं कि it is a constitutional body. याद रखें ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है आपकी जीएसटी काउंसिल, और किसके आधार पर बनी, कौन से कानून के आधार पे, आर्टिकल 279 क्लॉज ए के अंतर्गत। क्लियर है? For making recommendation to the union and state government on the issues related to the goods and service tax. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ पे कि जीएसटी काउंसिल एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो आपको रिकमेंडेशन देगी ना कि यूनियन को बल्कि स्टेट गवर्नमेंट्स को भी, ऑन the किसके इश्यूज पे, जीएसटी के लिए। क्लियर? तो यहां तक क्लियर है। आगे लिखता हूं मैं कि a special window could be provided. अब एक स्पेशल विंडो प्रोवाइड की गई है इन द कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में, कि जो भारत का सेंट्रल बैंक है, Reserve Bank of India, so that states can get, अब स्टेट को 97,000 crore at a reasonable rate of interest दिया जाएगा। The amount can be repaid after 5 years. याद रखें सतानवे हजार करोड़ रुपया दिया जाएगा और with the particular interest rates के ऊपर, और ये पैसा राज्य सरकारों को 5 साल के अंतर्गत वापस करना है, ending the 2022 from cess collection. Clear? Clear है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे देखिए हमारी थर्ड है, यहां पे मैंने अगेन थर्ड पे भी न्यूज़पेपर की कटिंग को ही यूज किया कि centre makes a case for the state borrowing. यहां पे लिखा वाई स्टेट शुड बोरो, अब स्टेट क्यों बोरो करना चाहती है, ये आपके लिए पूरी की पूरी कटिंग ना Mains पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, याद रखें। क्लियर है? Centre need room for the stimulus and the defence contingency. Borrowing क्या रखा गया कि target already raised, more could spike yields, higher rate would hurt the borrowers, compensation cess owned by the states, center cannot borrow against it. Clear है ना? इवन लिखा कि centre not keen on voting in the GST council.
ओके सॉरी, इवन लिखा गया कि जो फुल जीएसटी है loss compensation in both options, यहां पे जो हमने पढ़ लिया था कि सतानवे हजार करोड़ रुपए का एक ऑप्शन रखा गया था बैलेंस पेमेंट के आधार पे व्हेन बोरोइंग रीपेड, कि सेंटर ने क्या बोल दिया कि RBI to help the states borrowing at the same rate, RBI help करेगा, सेंटर ने बोल दिया स्टेट्स के लिए। Even GST council to meet on September 2019 की states to given preference by the Tuesday, जो उस टाइम का था। क्लियर? बढ़े आगे। अब यहां पे बेनिफिट्स देख लीजिए कि क्या बेनिफिट्स हैं। बेनिफिट की अगर मैं बात करूं कि the borrowing, the borrowing by the centre would avoid differential rate of interest. अब कंसेप्ट यही है ना, अगर सेंटर बोरो करके स्टेट्स को देगा तो इससे बेनिफिट क्या होगा, अवॉइड किया जा सके, नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट किया जा सकेगा वो different different rate of interest को, कि that individual state may be charged for their respective state development loans के अंतर्गत। क्लियर है ना? And would be administratively easier arrangement. Correct है ना? ये इंपॉर्टेंट रहेगा। सेकंड क्या है, लिखा द कंट्रीज जनरल गवर्नमेंट डेप्ट। अब कंसेप्ट है जो भारत सरकार का जनरल सरकार का कर्जा है, which includes both center and the states borrowing will not increase due to this step. Clear? Even further लिखा the states that get the benefit. अब जो सर, भारत की राज्य सरकार है जो उनको बेनिफिट मिला फ्रॉम द स्पेशल विंडोज जो अभी हमने पढ़ के चुके हैं, are likely to borrow a considerable lesser amount from the additional borrowing facilities of 2% of the gross domestic products under the Atmanirbhar package. Again important, again important है, क्लियर है। आगे चलता हूं तो क्या लिखा गया कि the borrowing limit of the state government are increase. अब यहां पे भी इंक्रीज कर दिया गया है, एक राज्य सरकार की बोरोइंग उधार की लिमिट को बढ़ा दिया गया 3% से 5% के अंतर्गत इन बिटवीन। क्लियर ना? और यहां पे फॉर द ईयर ऑफ 2020 से 21 under the Atmanirbhar package. Clear? Again important. तो ये सारी की सारी स्लाइड आपके लिए ना civil services examination point of view से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्रूशियल इंपॉर्टेंट है ये वाला तो। क्लियर? और मैं यहां पे एक चीज स्किप कर गया था जो हमने पढ़ा था ना कि जीएसटी काउंसिल है जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है अंडर द आर्टिकल 279 ए के अंतर्गत ये बनी है स्टूडेंट्स, जो रिकमेंड करती है यूनियन को और स्टेट गवर्नमेंट को, ये चेयर किया जाता है, chaired by the Chaired by finance minister of India, clear है? और considered as a federal body. याद रखें ये मैं जीएसटी काउंसिल की बात कर रहा हूं। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ें, ओके, आगे मूव करते हैं। अब यहां पे देखिए आप लोग कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स को लेकर क्या लिखा गया गुड्स एंड सर्विस टैक्स के अंतर्गत कि जो जीएसटी है कि GST was introduced through the 101st constitutional amendment act 2016। Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? इवन लिखा गया कि इट इज इनडायरेक्ट टैक्स, ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है जो किसके ऊपर लगाया गया, on the supply of final goods and services, correct. Even the GST has subsumed indirect taxes like the excise duty, value added taxes, service tax and luxury tax. तो इन सारे टैक्सेस को इकट्ठा करके हमने जीएसटी बना दिया था। क्लियर? आगे देखा जाए तो कि it is essentially a consumption tax and levied at the final consumption points. Clear? हालांकि ये बेसिक्स हैं जीएसटी के, आपने पहले भी पढ़े हैं। आगे देखिए लिखा गया कि it is levied only on the value addition, ये एक वैल्यू एडिशन के ऊपर है, and is collected on goods and services at each point of sale in the supply line. याद रखें ये एंड प्रोडक्ट के ऊपर लगाया गया है और गुड्स एंड सर्विस टैक्स का। क्लियर? आगे लिखता हूं कि the GST that a merchant pay, अब जो जीएसटी है जो मर्चेंट पे करता है वो procure goods and services that is input के लिए can be set off later against the taxes applicable on the supply of final goods and services. तो the set of taxes called input tax credit important है जी, प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी आपकी कि स्टूडेंट्स इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए क्या चीज रहती है। क्लियर? आगे लिखा गया कि the GST avoid the cascading effect और या फिर tax on tax which increase the tax burden, यानी कि कास्केडिंग का मतलब है कि एक टैक्स लगा दिया फिर इसके ऊपर एक और टैक्स लगा दिया, तो वो बर्डन को कम करने के लिए हमने जीएसटी लेकर आए थे, तो इसी ने तो अवॉइड कर दिया, जिसको बोल दिया गया cascading taxes burden on end consumers. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़े। ओके, मैं आगे बढ़ता हूं। तो आगे फर्दर क्या लिखा, नेक्स्ट न्यूज हमारी आज की क्या आ रही है, आपकी अगली न्यूज आ रही है कि Supreme Court on the crimes and violence against women, बहुत क्रूशियल रोल प्ले करेगी ये तो आपकी न्यूज जीएसटी पेपर वन और जीएसटी पेपर टू के लिए। याद रखें यहां पे डाटा इतना एड ऑन करना नहीं पड़ेगा, बट ये न्यूज काफी इंपॉर्टेंट रहती है। क्लियर है ना, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गवर्नेंस की ऐसे कई क्वेश्चंस को राइज करते, इवन आपके इन, आपके इंटरव्यूज में भी काफी ज्यादा क्वेश्चन अराइज किए जाते हैं। पूछा भी गया है कि the steps taken by the government of India to secure the women या फिर to protect the women against the crimes. Clear है? तो ये न्यूज को आप लोग बड़े ध्यान से पढ़िएगा। मैं शुरू करता हूं ये न्यूज को। तो यहां पे लिखा गया कि Supreme Court has said that crime against the women continued in a never ending cycle in India. ये सुप्रीम कोर्ट का मानना है, बोलना है कि ये एक ऐसा साइकिल है जो कभी खत्म नहीं हो पा रहा है। क्लियर? इवन एक judgement I, judgment dealt with statutory scheme, अरे कंसेप्ट है स्टैट्यूटरी स्कीम के अंतर्गत of the protection of women from domestic violence act, important है कि एक महिला को बचाना है कि protection of women from the domestic violence act, जो घर घरेलू हिंसा हो रही है उसके ऊपर 2005 ये कानून बनाया गया था कि इट हैज अलाउड वुमेन। तो ये कानून के अंतर्गत क्या दर, क्या अलाउ किया गया वुमेन को, sorry women fighting domestic violence cases the right to reside in the shared household. याद रखें ये एक अधिकार हो चुका है एक वुमेन का कि राइट है to reside in the shared household even if her husband had no legal right to the house and the same was owned by the father in law और द मदर इन लॉ, ये बोला गया। क्लियर? आगे देखिए कि मेकिंग द एक्ट कॉम्प्रिहेंसिव, अब कंसेप्ट है, अब ये एक्ट को कॉम्प्रिहेंसिव करना है। द कोर्ट ऑब्जर्व्ड दैट, अब कोर्ट क्या बोलता है, the court observed that relief granting right to reside to a married woman under the domestic violence law by a criminal court. अब देखें, the court observed that relief किया गया granting the right to reside to a married woman under the domestic violence law by a criminal court is relevant. ये relevant माना गया by the criminal courts and could be considered even in the civil proceedings. अगर आप लोग सिविल प्रोसीडिंग के अंदर भी जाओगे तो भी ये मान्यता प्राप्त है वहां पे।
कि seeking her eviction from the matrimonial home. Clear? The residence in which a husband and a wife have lived together. Clear? आगे बढ़े, देखिए क्या लिखा कि reversed earlier judgment, the court reversed the law held by a previous decision of the Supreme Court in the December 2006 in the S.R. Batra versus Taruna Batra, where on similar facts, वो क्या था कि it refuses permission to the wife to continue staying in her husband's house as it was owned by her mother-in-law. This part of ruling was held wrong in the laws as it did not give full meaning to the Act 2005. Clear है ना? तो स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे कटिंग को भी यूज किया है, बट ये कटिंग आपके न्यूज के रेलेवेंट है। बट देखें कि अनसेफ स्पेस क्या रहती है। लिखा गया कि the rate of crimes against women per 1 lakh of their population increase to 58.8 in 2018। अब कंसेप्ट देख लीजिए, 50% से भी ज्यादा बढ़ गया है क्राइम अगेंस्ट द वुमेन, ठीक है। इवन सुसाइड्स भी बहुत ज्यादा अटेम्प्ट किए जा रहे हैं। अगर 2018 के अकॉर्डिंग देखा जाए, as many as 30,127 daily wage earners commit suicide in 2018, the highest among all the professions. The number of suicide among the person engaged in agriculture came down by the 2009% in the 2018. यहाँ पे कंपैरिजन दिखाया गया है, क्लियर है ना? आप लोग कंसेप्ट देखिए, जो डेली वेज अर्नर्स हैं, जो वो सुसाइड कर रहे हैं, वो कितने 22.4%। इवन हाउस वाइफ का भी कंपैरिजन कर लिया गया। क्यों कंपैरिजन किया my dear student? Due to the domestic violence act. यहां पे कितने 17.1% का रेशो आ रहा है, क्लियर है ना? तो यहां पे असम ने रिकॉर्ड किया 166 crimes per 1 lakh women, the highest in the country, followed by the Delhi 149.6. Clear? Clear है स्टूडेंट्स? आगे बढ़े तो यहां पे क्या लिखा गया कि the national family health survey, जो चौथा सर्वे किया गया 2015 से 2016 के अंतर्गत, उन्होंने सजेशंस क्या दिए कि 30% women in India in the age group of 15 से 49 have experienced physical violence. Clear? ये डाटा दिया गया था by the national family health survey. Clear? चलें आगे, ओके आगे बढ़ते हैं।
तो यहां पे आगे क्या आया, least reported form of cruel behaviour के अंतर्गत क्या है, the court noted that domestic violence in India is rampant yet under reported, यानी कि women in India face violence and discrimination. जो वुमेन्स है भारत के अंदर वो वायलेंस और डिस्क्रिमिनेशन को जो फेस कर रही हैं is one form और the other in their various roles of as daughter, sister, wife, mother, partner और the single women. Clear? Even as per the United Nations women, यानी कि यूएन वुमेन के अंतर्गत क्या है, ग्लोबली बोल दिया गया है कि 2019 से 20 के अंतर्गत 243 मिलियन वुमेन, याद रखें 243 मिलियन वुमेन की बात की गई है, एंड गर्ल्स जो एज आ रही है 15 से 49 की, अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरे पूरे विश्व में have subjected to sexual और the physical violence by an intimate partner. Clear है? ये दावा किया गया यूनाइटेड नेशन वुमेन्स का। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन कीजिए यूएन वुमेन्स के आधार पे, तो लिखें आप लोग, याद रखें जो मैं डाटा ऐड ऑन करवाता हूं काफी इंपॉर्टेंट रहता है, आप लोग या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिया करो, नहीं तो वीडियो को आप पॉज करके भी देख सकते हैं। क्लियर है? नंबर वन, अगर मैं बात करूं, so it is the United Nations entity जो डेडिकेट किया गया जेंडर इक्वालिटी को and empowerment of women. Clear है स्टूडेंट्स? सेकंड पॉइंट, अरे कंसेप्ट देखें, ये एक ग्लोबल चैंपियन है for the women and the girls कि it was established to accelerate progress on meeting the needs of women worldwide. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? So this is your United Nations Women. Clear? आगे बढ़ूं, तो आई होप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी ये सेशन को लेकर, बट स्टूडेंट्स फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे कमेंट सेक्शन को रिव्यू कर रहा हूं और किसी को भी कोई डाउट रहेगा तो मैं नेक्स्ट सेशन में आपके डाउट्स को कवर अप करने की पूरी कोशिश करूंगा। क्लियर है? तो एक्ट ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस क्या चीज रहती है जिसके अंदर देखिए, देखिए एक्ट ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस कई तरीके का होगा। नंबर वन फिजिकल वायलेंस, जिसके अंदर slapping, hitting, kicking and beating होता है। सेकंड आता है सेक्सुअल वायलेंस, जिसके अंदर आता है including forced sexual intercourse and other forms of sexual coercions. Clear है? और तीसरा आता है हमारे पास इमोशनल एब्यूज, यानी कि आप लोग साइकोलॉजिकली वो एक वुमेन को हर्ट करते हो। क्लियर है ना, जिसको आप लोग मेंटली टॉर्चर का नाम भी दे सकते हो। यहां पे लिखा गया सच एज इंसल्ट करना, बेलिटलिंग करना, कांस्टेंट ह्यूमनल ह्यूमन ह्यूमिलेशंस करना, उसको इंटिमिडेशंस करना, थ्रेट्स ऑफ हार्म या फिर threats to take away children. Clear? और फोर्थ है आपका कंट्रोलिंग द बिहेवियर, यानी कि including isolating a person from family and the friends. सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रोल अब प्ले कर रहा है, क्योंकि नॉर्थ इंडिया के अंदर मैक्सिमम वुमेन फेस कर रही हैं क्या आइसोलेट किया जाता है उनके फैमिली और फ्रेंड्स से, even monitoring their movements and restricting access to the financial resources, employment, education or the medical care. Clear है? आगे बढ़े तो स्टूडेंट्स आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है कि Australia to join Malabar exercises. ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा और याद रखें ये इंटरनेशनल रिलेशंस में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले किया जाएगा। एंड ये न्यूज को हम लोग थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, तो देखिए आप लोग, <clears throat> मैं शुरू करता हूं अब यहां पे। ऑस्ट्रेलिया ने एग्री किया कि वो ज्वाइन कर रहा है मालाबार एक्सरसाइजेस को, क्लियर है, और भारत की रिक्वेस्ट पे, ऑन इंडियाज रिक्वेस्ट, यानी कि जो एक्सरसाइज है शेड्यूल्ड है to be held in November 2020। Clear? अब यानी कि 2020 में जो मालाबार एक्सरसाइज होती है वो क्या चीज है, अब देखिए ध्यान से, क्या है कि the 2020 exercise is expected to be held in Bay of Bengal and Arabian Sea, यानी कि अरब सागर में और बंगाल की खाड़ी में एक्सपेक्ट किया गया है कि 2020 की मालाबार एक्सरसाइजेस कंडक्ट की जाएंगी। क्लियर? अब 2019 में क्या हुआ था, in 2019 the exercise was conducted off the coast of Japan, यानी कि कोस्ट ऑफ जापान के पास किया गया था। आप बोल सकते हो कि पैसिफिक ओशन में, जी बिल्कुल सही है। आगे चलें तो due to COVID nineteen pandemic the exercise had been planned in a non-contact at sea format. Clear है? और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था मालाबार एक्सरसाइजेस का? इसका मेन ऑब्जेक्टिव है is to enhance safety and security. याद रखें सेफ्टी और सिक्योरिटी को लेकर आना है, मैरीटाइम डोमेन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे इंटरनेशनल ट्रेड को लेकर जो हम लोग डिस्कस करते हैं कि इंडियन ओशन में भारत का 30% से भी ज्यादा का इंटरनेशनल ट्रेड आता जाता है, तो वो चीज को भी ध्यान में रखते हुए हम लोग एक्सरसाइजेस को कंडक्ट करते हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। आगे बढ़ता हूं, ऑस्ट्रेलिया का इंक्लूजन मालाबार एक्सरसाइजेस में क्या इंपैक्ट पार्ट डालता है तो देखें। नंबर वन, यहां पे क्या लिखा गया, the issue of the issue of Australia inclusion in the Malabar. अब इशू क्या है, अगर ऑस्ट्रेलिया ने मालाबार को ज्वाइन किया, had again come up for the discussion at the Quad foreign ministers. Clear है? क्वाड को हमने देख लिया था, जिसके अंतर्गत आपका भारत, यूएसए, जापान एंड ऑस्ट्रेलिया ने ज्वाइन किया था क्वाड को। क्लियर है students? So this is your quadrilateral. चार कंट्रीज आ गए थे ना जी, बिल्कुल। तो यहां पे discussion at the Quad foreign ministers meet in the Tokyo held in October 2020। Therefore India invited Australia to join the exercise, correct? अब क्वाड क्या है, लिखा कि क्वाड एक इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक डायलॉग है, यानी कि इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक डायलॉग है between India, USA, Japan and Australia with a shared objective. अरे ऐसे कौन से ऑब्जेक्टिव है कि ये चारों देश मिलकर शेयर कर रहे हैं, to ensure and support a free, open and the prosperous Indo Pacific region. आ गया कंसेप्ट फिर से इंपॉर्टेंट कि यहां पे देखा गया कि चारों देश मिलकर इंडो पैसिफिक रीजन पे फ्री ओपन ट्रेड की बात कर रहे हैं, इनडायरेक्टली फ्री ओपन ट्रेड की बात की जा रही है यहां पे। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे बढ़े तो आगे क्या लिखा, the move will bolster the ability of India, Australia, Japan and the United States to work together, कि ये इकट्ठे आकर मिलकर काम करेंगे to uphold peace, stability across the Indo-Pacific region. Again, very very important point. याद रखें स्टूडेंट्स, मैं आपको ये चीज बोलना चाहूंगा, याद रखें ये चीज काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेगा new examination point of view से। सबसे ज्यादा ये आपके लिए जो मैंने यहां पे हाईलाइट किया, ये काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेगा आपके लिए। क्लियर है? क्योंकि ये न्यूज अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। आगे बढ़ता हूं, यहां पे लिखा कि ये एक ऑल्सो एक्सपेक्टेड है to further lay the foundation for the eventual formalisation of Quad grouping. Important है। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ते हैं। अब है क्या चीज इसके अंतर्गत, तो क्या लिखा देखें आप लोग। यहां पे लिखा गया कि despite regular request from the Australia, India resisted issuing the invitations due to its concern that move would give the appearance of quadrilateral military alliances aimed at China. Again important कि क्वाड्रिलेटरल मिलिट्री अलायंसेस बन चुका है अब United States of America, Japan, India and Australia के बीच में, एम्ड एट चाइना। क्लियर? क्योंकि जो हमने न्यूज पिछले हफ्ते भी पढ़ा था, पिछले सेशंस में भी किया है, वो कौन सा है? वो है अपना साउथ चाइना सी को लेकर कि जो इन जो चाइना अपनी टेरिटरी को एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहा है। क्लियर? आगे क्या लिखा गया? इन 2017, एक मिनट, 2017 में, इन 2017 में क्या लिखा कि जो ऑस्ट्रेलिया है हैड रिक्वेस्टेड, ऑस्ट्रेलिया ने रिक्वेस्ट किया for observer status in the Malabar exercises. Again मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूं, याद रखें यही क्रूशियल पॉइंट्स हैं जो सिविल सर्विसेज में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। स्टूडेंट्स यहां पे लिखा है ना कि 2017 में ऑस्ट्रेलिया ने रिक्वेस्ट किया था कि मुझे ऑब्जर्वर का दर्जा दिया जाए इन द मालाबार एक्सरसाइजेस, कि China has repeatedly expressed the strong opposition to any expansion of the Malabar exercises. और चाइना दूसरी तरफ इसको ओपोज कर रहा था कि आगे फर्दर मालाबार एक्सरसाइजेस को एक्सपैंड ना किया जाए, with it seems as multilateral naval construct designed to counter and contain it. Clear? आगे बढ़े, आगे क्या लिखा गया? However the recent India China tension, जो भारत और चाइना के बीच में टेंशन है over the situations at line of actual control LOC को लेकर, may have brought more flexibilities to the India's decision making the process. क्योंकि इंडिया और चाइना को लेकर एलएसी में जो पैंगोंग सोल लेक को लेकर टेंशन क्रिएट किया गया था, जो देन आफ्टर एलएसी में जो मेजर डिस्प्यूट देखने को मिला हमें, वो चीज को लेकर है। क्लियर है? तो यहां पे क्या लिखा गया कि may have brought more flexibility Bharat को डिसीजंस लेने में। क्लियर है? आगे बढ़ता हूं मैं, अब मैं आगे चल रहा हूं। यहां पे देखिए आप लोग क्या लिखा गया कि जो जापान है and USA has also been pressing India for Australia's inclusion in the Malabar exercises. Important again, correct? Even लिखा है कि भारत ने India and Japan had signed, इन दोनों देशों ने मिलकर साइन किया मिलिट्री लॉजिस्टिक एग्रीमेंट्स को, जो सितंबर 2020 में साइन हुआ। Again most important prelim perspective से। स्टूडेंट्स एक मिनट, मैं यहां पे बोलता हूं आपके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम पर्सपेक्टिव से, क्योंकि भारत ने और जापान ने मिलकर मिलिट्री लॉजिस्टिक एग्रीमेंट को साइन किया सितंबर 2020 में। अब स्टूडेंट्स आप लोग यहां पे डाटा ऐड ऑन कीजिए कि what do you mean by military logistic agreements, तो लिखें यहां पे। बस आप लोग मेरे साथ बने रहें क्योंकि मैं आपको Current Affair में कोई भी डाउट नहीं आने दूंगा। क्लियर है? मिलिट्री लॉजिस्टिक्स एग्रीमेंट, तो देखिए नंबर वन, यहां पे नंबर वन क्या लिखा गया कि it aimed at greater maritime cooperation. ये एक सबसे लंबा ग्रेटर मैरीटाइम कॉपरेशन है and can upgrade India Japan naval exercises on both countries are expected, कि दोनों देश एक एक्सपेक्ट किया गया है टू शेयर मैरीटाइम इंफॉर्मेशन या फैसिलिटी लिख सकते हैं फॉर म्यूचुअल बेनिफिट्स क्लियर है स्टूडेंट्स? यहां पे अगर मैं इसी के अंडर मिलिट्री लॉजिस्टिक एग्रीमेंट जो भारत और जापान के सितंबर 2020 में साइन हुए हैं, उसी के ऊपर एक और पॉइंट लिखा जाए तो क्या लिखा गया कि it will also enhance the inter sorry interoperability asset in maintaining regional security and further increase, मैं साइन यूज कर रहा हूं, increase the bilateral defense engagement work between the two countries. Clear है students? So this is your military logistic agreement जो भारत और जापान दोनों देशों के बीच में हुई सितंबर 2020 में। क्लियर है? आगे बढ़े तो देखें आप लोग आगे, तो यहां पे लिखा कि इंडिया एंड यूएसए, अब भारत और यूएसए ने क्या किया, are also stepping up efforts. तो इन दोनों ने भी मिलकर एक एफर्ट्स लगाए, किसको लेकर, to conclude the basic exchange and cooperation agreement. अरे जो हमने कल वाले सेशन में पढ़ा था बेका को लेकर कि दोनों देशों के बीच में जो बेसिक एक्सचेंज कोऑपरेशन एग्रीमेंट हुआ था ahead of the Indo USA 2+2 ministerial meeting on 26 से 27 अक्टूबर 2020 में जो किया गया था एग्रीमेंट। क्लियर? इवन क्या चीज है बेका को लेकर, यानी कि basic exchange and cooperation agreement की मिलिट्री पैक्ट है दोनों देशों के बीच में, भारत और यूएसए के बीच में, will allow the India to the use USA geo spatial intelligence. इस ये बेका ने भारत को अलाउ कर दिया है कि यूएसए का जियो स्पेशल इंटेलिजेंस को यूज किया जा सके and enhance accuracy of automated systems and weapons like missiles and armed drones, again important. बेका को लेकर Prelims में न्यूज काफी ज्यादा पूछी जा सकती है, डिफेंस सेक्टर में भी। क्लियर? इवन लेमोआ में भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हमने कल देख लिया था। क्या है कि BECA is one of the four foundational military communication agreements, यानी कि इंडिया, एंड यूएसए के बीच में क्या रिलेशंस आए, क्या एग्रीमेंट्स हुए, वो है आपके कम्युनिकेशन एग्रीमेंट्स हुए हैं एंड मिलिट्री, मिलिट्री को लेकर। नंबर वन कौन सा है सर? नंबर वन स्टूडेंट्स आपका आ गया बेका। सेकंड स्टूडेंट्स हमारा कौन सा आ रहा है? गॉस्मिया। एंड थर्ड वन कौन सा आ गया? लेमोआ। एंड फोर्थ वन कौन सा आ गया? सिस्मोआ। ये हमने स्टूडेंट्स, कोई भी अगर मेरा आज ऐसा लर्नर है जो आज पहली बार मेरा न्यूज को देख रहा है, वॉच कर रहा है, तो उससे रिक्वेस्ट है कल वाला सेशन भी वो जरूर देखे, क्योंकि कल वाले सेशन के अंदर मैंने एक न्यूज के अंदर कटिंग को यूज किया था न्यूज़पेपर की, जहां पे ये चारों फोर मिलिट्री कम्युनिकेशन एग्रीमेंट्स को हमने डिस्कस किया था, यानी कि बेका को भी, गॉस्मिया को भी, लैमोआ को भी और सिस्मोआ को भी। क्लियर है? तो ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, ये इंपॉर्टेंट है अगेन प्रीलिम पर्सपेक्टिव से स्टूडेंट्स, याद रखें Prelims में इसी तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मैं फर्दर आगे चलता हूं। यहां पे क्या लिखा गया कि एज इंडिया, अब Bharat seeks to increase cooperation, अब भारत देखता है आगे और कॉपरेशन बढ़ाने के लिए विद अदर कंट्रीज, बिल्कुल ठीक है। अरे अगर भारत देख भी रहा है अदर अदर कंट्रीज को कॉपरेशन के लिए, वो सिर्फ किसके लिए? मैरीटाइम सिक्योरिटी को बढ़ाना है हमने, मैरीटाइम सिक्योरिटी को बढ़ाना है। क्यों बढ़ाना है? जो हमें थ्रेट्स फेस करने को मिल रहा है चाइना की तरफ से। Maritime security domain, high end military exercises like Malabar, क्योंकि मालाबार में जो भारत को, भारत की रिक्वेस्ट से ऑस्ट्रेलिया को इंक्लूजन किया गया है। Clear? And key to enhancing the maritime capabilities, building intero sorry interoperability with its close partners. अब कौन कौन से पार्टनर्स होंगे? यूएस है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, क्वाड आप मैं डायरेक्टली बोल सकता हूं। And demonstrating its collective resolve to support an open, prosperous Indo-Pacific. Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। क्लियर? मैं क्लियर कर देता हूं। अब मैंने फिर से कटिंग लगाई है न्यूज़पेपर की, तो यहां पे लिखे देखते हैं आप लोग, यहां पे लिखा मैचिंग स्किल्स कि मालाबार जो एक्सरसाइज है, मैं डिटेल लेकर जा रहा हूं थोड़ा हिस्ट्री में, वो 1992 में शुरू किया गया था एक बायलेटरल नेवल के रूप में। बायलेटरल मतलब दो कंट्रीज होंगे, वो कौन से थे? एक था भारत, एक था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब इन 2015, 1992 में शुरू किया गया, 2015 में क्या किया गया कि it was expanded in trilateral, तो मालाबार को ट्राइलेटरल के रूप में लेकर आया गया क्योंकि तब वो जापान इंक्लूड कर लिया गया था। अब twenty first edition of Malabar naval exercise is currently underway of Chennai. Clear है?
ये मैंने कटिंग पुरानी यूज की है, याद रखें। अगर मैं यहां पे लिखूं पार्टिसिपेंट्स की अगर बात करूं तो इंडियन नेवी की तरफ से कौन है, एक है आपके एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रमादित्य, फिर guided missiles destroyer Ranvir, then after indigenous stealth frigates Shivalik and Sahyadri, then after anti submarine Kavaratti यानी कि काम सॉरी काम आ, Kamorta, then after missile corvettes कौन सा है, Kora and Kirpan, fleet tanker कौन सा है, Jyoti, then after Sindhu Ghosh class कौन सा है वो आपका, वो आएगा Sindhu Dhwaj, then after one long range P eighty one patrol aircraft. तो स्टूडेंट्स ये चीज भी अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है, क्योंकि Prelims में इफ क्वेश्चन अराइजेस कि कौन सा एयरक्राफ्ट कैरियर है, कौन सा long range patrol vehicle aircraft है जिसको यूज किया गया है मालाबार एक्सरसाइजेस के अंदर या फिर क्वाड के अंदर, clear. Then after United States की नेवी की तरफ से एक aircraft carrier USS Nimitz with embarked carrier air wing 11, then after guided missiles cruiser USS Princeton, then after guided missile destroyer USS Howard, USS Shoup and the USS Kidd and USS Pinckney, और one P8A Poseidon aircraft काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये तो आपका यूएसए का ये, और one Los Angeles class fast attack submarine that is your USS Jacksonville, और जापान की तरफ से helicopter carrier JS Izumo and missile destroyer JS Sazanami, clear है, not it's a Sazanami, Sazanami, clear है स्टूडेंट्स। आगे बढ़े, अब मालाबार एक्सरसाइजेस में देख लीजिए लिखा गया, ये अभी हमने जो पढ़ा था कि एक एनुअल ट्राइलेटरल नेवल एक्सरसाइजेस हैं भारत, जापान और यूएसए के बीच में, जो ऑल्टरनेटिवली हेल्ड किया जाता है कभी इंडियन ओशन में या फिर पैसिफिक ओशन में। 1992 में इसका संगठना रचना की गई थी, भारत और यूएसए तब थे, तब इसको बायलेटरल बोल दिया गया, और 2015 में जापान को जब ऐड किया गया तो ट्राइलेटरल बोल दिया, क्योंकि हमने ये न्यूज कटिंग में पढ़ा हुआ है स्टूडेंट्स यहाँ पे, क्लियर है। आगे लिखा कि अब ये एक्सरसाइज है, एम किया गया support free, open and the inclusive Indo Pacific on remain committed to a rules based international orders, correct.
आगे लिखा गया कि इसका एम भी है, it is also aimed at interoperability with an emphasis on the humanitarian assistance, surface war maneuvers, anti-submarine warfare, counter-terror operations and gunnery training and aerial surveillance important है। ये एक आधार रखा गया, बेस रखा गया, ऑब्जेक्टिव रखा गया मालाबार एक्सरसाइजेस को लेकर। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? बढ़े आगे। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज क्या रहती है, that is your fertilizers subsidy. This is important for your GSC paper 2 and 3। शुरू करूं तो देखिए यहां पे क्या लिखा कि सेंटर ने वर्क शुरू किया है प्लान के ऊपर, working on a plan to restrict the number of fertilizer bags that individual farmer can buy during any cropping season. अब भारत सरकार ये बोलती है कि वो प्लान को अभी वर्क काम कर रही है ताकि हर एक किसान भारत के अंदर फर्टिलाइजर बैग को लिमिटली परचेज कर सके जब वो क्रॉपिंग सीजन में यूज करते हैं। क्लियर? इवन लिखा कि farmer buy fertilizer at maximum retail price MRP पे लेता है below their normal supply and demand based market rates और what it cost cost to produce import them. Important है। क्लियर है स्टूडेंट्स? इसका एग्जांपल अगर देखा जाए तो MRP of neem coated urea is fixed by the government, वो कितना है 5922.22 पैसा पर ton, whereas whereas its average cost plus price payable to domestic manufacturer वो कितना रहेगा, and importer came to around 17,000 and 23,000 per ton respectively। तो आप अंतर दे सकते हैं कि मैक्सिमम रिटेल प्राइस पे मिल रहा है किसानों को। क्लियर? आगे चला जाए तो यहां पे क्या है कि जो एक डिफरेंस है which varies according to the plant wise production cost and import price is footed by the center as subsidy which goes to the companies. Even मैंने फर्टिलाइजर सब्सिडी के लिए एक यहां पे ग्राफ भी यूज किया। यहां पे लिखा गया 2017 में सॉरी कितना चार्जेस थे और 18, 19, 20 में एंड सो ऑन 21 तक, तो इंक्लूसिव एक्स्ट्रा कितना गया 65,000 करोड़ का provision made under the stimulus package to clear the arrears. Clear है?
Even the MRP of non urea fertilizers, जो एमआरपी है फर्टिलाइजर्स की बट उसमें जो यूरिया ना हो, non urea fertilizers are decontrolled और fixed by the companies. However centre pay a flat per ton subsidy, क्योंकि सेंटर फ्लैट टन सब्सिडी देता है on these nutrients to ensure reasonable prices. Clear है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ता हूं तो यहां पे देखिए March 2018 में न्यू बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम शुरू की गई थी। देखो डीबीटी बोल दिया गया था, वॉज इंट्रोड्यूस, जहां पे सब्सिडी पेमेंट है जो कंपनीज को दी जाएगी, happen only after actual sale to the farmers by the retailers, जब वो पूरी तरह खपत हो जाएगा। क्लियर? और ईच रिटेलर, हर एक retailer has point of sale machine, POS machine होगी, linked to the department of fertilizer, जो लिंक की जाएगी डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर के द्वारा, वो कौन है? ई उर्वरक DBT portal. Anybody buying subsidized fertilizer is required to furnish their Aadhaar और द किसान कार्ड नंबर। तो वो आधार और किसान कार्ड नंबर भी यूज करना पड़ेगा। Only upon the sale getting registered on the e Urvarak Urvarak platform can a company claim subsidy, तभी आपको सब्सिडी मिल पाएगी। With these being proceeded on a weekly basis पे रहेगा and payment remitted electronically to its bank account, तो आपके बैंक खाते में डायरेक्टली इलेक्ट्रॉनिकली पैसा आ जाएगा। क्लियर है? करंटली क्या बात की गई? Centre follow no denial policy where anybody, non-farmer included, can purchase any quantity of fertilizer through the POS machine. Important है। Clear? Even it allow, अब ये अलाउ भी करता है फॉर द बल्क बाइंग। अब का, काफी ज्यादा बल्क में क्वांटिटी में आप परचेज कर सकते हो by unintended beneficiaries who are not genuine or deserving farmers. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा आप लोग। आगे बढ़ता हूं तो ये मैंने यहां पे फिर से न्यूज़पेपर की कटिंग यूज की थी फर्टिलाइजर सब्सिडी को लेकर। तो 2018 से 19, 19, 20, 20, 21 तक कितना डाटा आपका आ रहा है, यूरिया सब्सिडी कितनी आ रही है और न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी कितनी मिल रही है। क्लियर है? और यूरिया बेस्ड सब्सिडी ज्यादा है। आगे लिखते हैं कि फर्टिलाइजर सब्सिडी के अंदर प्रपोज मेजर कितना है कि डिस्कशंस हुई are ongoing on cap the total number of subsidy fertilizer bags वही डिस्कशन होगी that any person can buy during an entire kharif और रबी क्रॉपिंग सीजन। इंपॉर्टेंट प्रीलिम पर्सपेक्टिव से कहते हैं it is expected that it would and even retail level diversion, वो भी खत्म हो सकता है, and purchase by the large buyers mask sorry masquerading as farmers. A reasonable cap कितना रहेगा? 100 bags only once would easily cover the seasonal requirement of a 20 एकड़ फार्मर। वो लैंड का भी वेरवा एरिया देखकर फिर बैग्स का नंबर ऑफ बैग्स को फिक्स किया जाएगा कि दोज वांटिंग, अगर ज्यादा चाहिए, can well afford to pay the unsubsidized rate for the extra bag. अगर आपको फिर एक्स्ट्रा बैगेज की जरूरत है उसके ऊपर सब्सिडी नहीं मिलेगी, कॉस्ट बढ़ जाएगी। Other associated cost to the farmers कितना रहेगा? Apart from the fertilizers there are other things for which farmer need to pay. वो कौन से हैं? Like GST, goods and service tax and other taxes on the inputs. Clear है स्टूडेंट्स? अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, मैं बार बार रिपीट करता हूं इसी चीज को क्योंकि मैं नेक्स्ट सेशन में आपके डाउट्स को भी क्लियर कर पाऊंगा स्टूडेंट्स। तभी इवन लास्ट पॉइंट लिखा कि it ranges from 12% on tractors, agricultural inputs, pumps and drip या फिर sprinkler irrigation system to the 18% on the crop production chemicals, यानी कि fertilizer itself, fertilizer itself is taxed at 5%, यानी कि excise and value added taxes on diesel. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे पास न्यूज आगे भी है, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक एंड करता हूं और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज इसको रेट करें और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें। Thank you students.